Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग हमारे द्वारा Uttarakhand police special mock series start की गई है, जिसका पार्ट 14 आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ। और ये सीरीज़ आपके अदर उत्तराखंड एग्ज़ाम के लिए भी इम्पॉर्टेंट रहेगी, तो आप सभी लोग हमारी सीरीज़ में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। आज की इस क्लास में Uttarakhand top 20 most important questions आपको दिए जाएंगे और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो भी आपको इसी क्लास में ही बताए जाएंगे। तो एंड तक इस क्लास को आप सभी लोग फॉलो जरूर कीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्लास है आपके आगामी एग्जाम के लिए। तो चलिए आज के इस मॉक सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 6.7 के यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज का पहला क्वेश्चन है, घाघरा नदी का उद्गम स्थान कौन सा है? देखिए, घाघरा जो नदी है ये निकलती है चुंग हिमनद से। उद्गम स्थल है इसका चुंग हिमनद। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तराखंड में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर कौन सा है? देखिए, उत्तराखंड में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर है तुंगनाथ मंदिर। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तुंगनाथ मंदिर किस जिले में स्थित है? रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग जिले में स्थित पंच केदारों में से ये तृतीय केदार है। ध्यान दीजिएगा, पंच केदारों में से तृतीय केदार कौन सा है? तुंगनाथ है। और यह मंदिर किस पर्वत शिखर पर स्थित है पूछ लिया जाए तो आपको ध्यान में रहना चाहिए कि चंद्रशिला, चंद्रशिला पर्वत शिखर पर यह मंदिर स्थित है। और तुंगनाथ में भगवान शिव की भुजाओं की पूजा होती है। शीतकाल में तुंगनाथ की पूजा कहाँ पर होती है ये भी पूछा जा सकता है आपसे। तो शीतकाल में तुंगनाथ की जो पूजा है ये मार्कंडेय मंदिर मक्कू मठ में होती है। मक्कू मठ में एक मार्कंडेय मंदिर है, तो यहाँ पर यह पूजा होती है शीतकाल में। और यह मंदिर कत्यूर शैली में बना हुआ है। तुंगनाथ मंदिर की जो शैली है वो कौन सी शैली है? कत्यूर शैली में यह मंदिर निर्मित है। तुंगनाथ मंदिर उत्तराखंड का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर है और इसकी समुद्र तल से ऊंचाई की अगर हम बात करें तो 3680 मीटर की ऊंचाई पर यह स्थित है समुद्र तल से। और तुंगनाथ को हरिहर क्षेत्र भी कहा जाता है। ये भी आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान में रखिए। तुंगनाथ को क्या कहा जाता है? हरिहर क्षेत्र। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उत्तराखंड के किस खिलाड़ी ने एशियाई खेलों में बॉक्सिंग में स्वर्ण पदक प्राप्त किया है? तो देखिए ये खिलाड़ी हैं बहादुर मल्ल, जिन्होंने एशियाई खेलों में बॉक्सिंग में स्वर्ण पदक प्राप्त किया। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उत्तराखंड में डॉक्टर पीताम्बर बड़थ्वाल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए डॉक्टर पीताम्बर बड़थ्वाल जो पुरस्कार है ये किस क्षेत्र में? साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तिपरा बमक ग्लेशियर कहाँ स्थित है? देखिए तिपरा बमक ग्लेशियर की अगर हम बात करें तो ये कहाँ पर स्थित है? चमोली में स्थित है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। तिपरा बमक ग्लेशियर जो है ये गोविंद घाट चमोली में स्थित है। चमोली के गोविंद घाट में, गोविंद घाट में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भद्राज देवता का मेला किस शहर में 15 किलोमीटर ऊंची पहाड़ी पर लगता है? देखिए भद्रराज देवता का मेला कहाँ पर लगता है? मसूरी शहर में यह मेला लगता है। 15 किलोमीटर ऊंची पहाड़ी पर, मसूरी शहर में 15 किलोमीटर ऊंची पहाड़ी पर इस मेले का आयोजन किया जाता है, भद्रराज देवता मेला। देखिए उत्तराखंड में भगवान बलराम का एकमात्र जो मंदिर है ये देहरादून के मसूरी में स्थित है। ध्यान दीजिएगा, उत्तराखंड में भगवान बलराम का, श्री कृष्ण के भाई थे ना बलराम, तो बलराम का एकमात्र जो मंदिर है वो कहाँ पर स्थित है? देहरादून के मसूरी में स्थित है भद्राज मंदिर। मसूरी से मात्र 15 किलोमीटर दूर दुधली, दुधली भद्राज पहाड़ी पर स्थित है और समुद्र तल से इस मंदिर की ऊंचाई लगभग 7500 फीट है। ध्यान दीजिएगा, समुद्र तल से इसकी ऊंचाई कितनी है? 7500 फीट है लगभग। और यह मंदिर धार्मिक आस्था के साथ साहसिक पर्यटन के लिए भी काफी प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अमोघभूति किस वंश का शासक था? देखिए अमोघभूति जो था ये किस वंश का? कुणिंद वंश का शासक था। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। कुणिंद वंश का शक्तिशाली शासक था अमोघभूति। और अमोघभूति की जो रजत ताम्र मुद्राएं हैं ये पश्चिम में व्यास से लेकर, पश्चिम में व्यास से लेकर अलकनंदा तक, व्यास से लेकर अलकनंदा तक, कहाँ? पश्चिम में, ये ध्यान रखेंगे, पश्चिम में व्यास से लेकर अलकनंदा तक तथा दक्षिण की अगर हम बात करें तो दक्षिण में सुनेत से सुनेत से बेहत, सुनेत से बेहत तक प्राप्त हुई हैं। ये ध्यान रखेंगे। अमोघभूति की जो रजत ताम्र मुद्राएं हैं, पश्चिम में तो ब्यास से लेकर अलकनंदा तक तथा दक्षिण में सुनेत से लेकर बेहत तक प्राप्त हुई हैं। और अमोघभूति की जो मुद्राएं हैं, तो अमोघभूति की मुद्राओं में प्राकृत में राज्ञ कुणिंदस अमोघभूति महज रस अंकित किया गया है। ये ध्यान रखेंगे, क्या इसमें अंकित किया गया है अमोघभूति की मुद्राओं में? प्राकृत में राज्ञ कुणिंदस अमोघभूति महर्जस अंकित किया गया है। और देखिए कुणिंद मुद्राएं उत्तरकाशी के देवढूंगा व टिहरी के अठूड़ से मिली हैं। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कहाँ से कुणिंद मुद्राएं प्राप्त हुई हैं। तो कुणिंद जो मुद्राएं हैं ये उत्तरकाशी जनपद के, उत्तरकाशी जनपद के देवढूंगा, देवढूंगा से और टिहरी जनपद के अठूड़ से मिली है। तो ये भी आपका इम्पोर्टेंट पॉइंट बन जाता है। यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट बताए जो जा रहे हैं इनको आप नोट डाउन जरूर कर लीजिए, नोट्स बना लीजिएगा। इस सीरीज से आपको डेली बेसिस पे ये क्लासेस प्रोवाइड की जा रही है, जो कि आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ अगर आप अदर उत्तराखंड एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये क्लासेस इंपॉर्टेंट रहने वाली है। जिन लोगों को आज की ये क्लास पसंद आ रही है तो लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस सेशन को आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। देखिए महाभारत में कुणिंदों को क्या कहा गया है ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ये भी आपका महत्वपूर्ण पॉइंट है। महाभारत में कुणिंदों को कहा गया है द्विज और कुणिंद नरेशों को क्या कहा गया है? कुणिंद नरेशों को द्विज श्रेष्ठ कहा गया है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और इनकी पहली जो राजधानी थी, कुणिंदों की पहली राजधानी कहाँ पर थी बताएं, आपसे पूछा जा सकता है। तो ध्यान में रखिएगा कलकूट जो थी इनकी पहली राजधानी थी कुणिंदों की। अगला क्वेश्चन देखिएगा, इष्टगण किस वंश का शासक था? देखिए इष्टगण जो था ये निम्बर वंश का शासक था। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। निम्बर के बाद उसका पुत्र इष्टगण शासक बना था, यानी कि निम्बर जो था वो किसका पुत्र था? निम्बर के बाद उसका पुत्र इष्टगण शासक बना। इष्टगण जो था ये निम्बर का पुत्र था, ये ध्यान रखेंगे। और इष्टगण की पत्नी का नाम पूछ लिया जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा वेगा देवी, वेगा देवी इष्टगण के पत्नी का नाम था। और इष्टगण ने समस्त राज्य में इष्टगण ने समस्त राज्य जो है इसको एक सूत्र में बांधने का प्रयास किया था और इसने जागेश्वर में नवदुर्गा, लकुलीश तथा नटराज के मंदिर बनवाए थे। तो आपसे पूछा जाए कि जागेश्वर में नवदुर्गा, लकुलीश और नटराज के जो मंदिर हैं वो किसने बनवाए थे? तो किसने बनवाए थे? इष्टगण ने बनवाए थे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी लोगों के लिए, भौगोलिक दृष्टि से उत्तराखंड स्थित है। देखिए भौगोलिक दृष्टि से बात करें उत्तराखंड स्थित है। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 28 डिग्री 43 उत्तरी अक्षांश से लेकर 31 डिग्री 27 उत्तरी अक्षांश तथा 77 डिग्री 34 पूर्वी देशांतर से 81 डिग्री 2 पूर्वी देशांतर। तो भौगोलिक दृष्टि से उत्तराखंड जो है यहाँ पे स्थित है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, 28 डिग्री 43 उत्तरी अक्षांश से 31 डिग्री 27 उत्तरी अक्षांश तथा 77 डिग्री 34 पूर्वी देशांतर से 81 डिग्री 2 पूर्वी देशांतर। इसको ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है आपका। और राज्य का जो देशांतरीय विस्तार है वो कितना है? देखिए राज्य का देशांतरीय विस्तार की अगर हम बात करें तो 3 डिग्री 28 राज्य का देशांतरीय विस्तार है। और उत्तराखंड राज्य का आकार लगभग आयताकार है और यह भारत के उत्तर पश्चिम दिशा में स्थित राज्य है। और देखिए पूर्व से पश्चिम तक राज्य की कुल लंबाई अगर आपसे पूछ ली जाए तो देखिए पूर्व से पश्चिम तक उत्तराखंड राज्य की कुल लंबाई है तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर। ये ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पश्चिम, पूर्व से लेकर पश्चिम तक कुल लंबाई है तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर। और उत्तर से दक्षिण की अगर हम बात करें तो उत्तर से दक्षिण तक राज्य की कुल चौड़ाई कितनी है? 320 किलोमीटर, ये ध्यान रखेंगे। और उत्तराखंड राज्य का कुल क्षेत्रफल कितना है? उत्तराखंड राज्य का कुल क्षेत्रफल की अगर हम बात करें तो कुल क्षेत्रफल है तिरपन हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, जो लगभग क्रोएशिया देश के क्षेत्रफल के बराबर है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का देश में कौन सा स्थान है ये भी पूछ लिया जा सकता है। तो क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग राज्य का देश में अठारहवां स्थान है, ये ध्यान रखेंगे। और केंद्र शासित प्रदेशों को मिलाकर है बीसवां स्थान। तो ये सभी पॉइंट आपके इंपॉर्टेंट हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के लिए, ग्राम्या काव्य संग्रह के कवि हैं। देखिए ग्राम्या एक काव्य संग्रह है जिसके कवि कौन है? इसके कवि हैं सुमित्रा नंदन पंत। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। देखिए ग्राम्या, इसके अलावा युगवाणी, एक तो हो गई आपकी ग्राम्या, दूसरी है युगवाणी। तो ग्राम्या व युगवाणी पंत जी की प्रगतिवादी रचनाएँ हैं। ये प्रगतिवादी रचनाएँ हैं पंत जी की, ये ध्यान रखेंगे। शिल्पी, रजत शिखर, उत्तरा, वाणी, पतझर, ये सभी नवचेतनावादी काव्य हैं। और पंत जी के पंत जी के छायावादी काव्य रचनाओं की अगर हम बात करें तो इनमें कौन-कौन से प्रमुख हैं? पंत जी की छायावादी काव्य रचनाओं में प्रमुख हैं वीणा, ग्रंथि, पल्लव, गुंजन, ज्योत्सना। तो आपको ये ध्यान में रखना है कौन सा जो कौन सी रचना किस रचना के अंतर्गत आती है, ये ध्यान रखना है। तो ये ध्यान रखिए कौन सी प्रगतिवादी रचना है, कौन सी नवचेतनावादी रचना है और कौन सी छायावादी रचना है। तो इन सभी को डिवाइड किया गया है, तो आपको ध्यान में रखना है कौन किसके अंतर्गत आती है। और सुमित्रा नंदन पंत हिंदी साहित्य के छायावादी युग के कवि हैं और वर्ष 1968 ईस्वी में, ध्यान दीजिएगा, वर्ष 1968 ईस्वी में इनको किस रचना के लिए, चिदम्बरा रचना के लिए इन्हें साहित्य का प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। साहित्य का प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था कब? वर्ष 1968 ईस्वी में सुमित्रा नंदन पंत को। और 2015 में सुमित्रा नंदन पंत जो हैं इनके नाम पर डाक टिकट, इनके सम्मान पर नाम टिकट, डाक टिकट भी जारी किया गया था। ये ध्यान रखेंगे, इनके, इनको सम्मान देने के लिए इनके नाम पर डाक टिकट जारी किया गया वर्ष 2015 में। अगला देखिएगा, मदर टेरेसा करुणा पुरस्कार के अंतर्गत कितने लाख रुपए प्रदान किए? तो देखिए मदर टेरेसा करुणा पुरस्कार के अंतर्गत कितने लाख रुपए प्रदान किए गए? तो इसका राइट आंसर है 11 लाख। 11 लाख रुपए इसमें प्रदान किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पर्वत जन सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? जिन लोगों ने अभी भी इस सेशन को शेयर नहीं किया है, आप सभी लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी लोग इसको मिलकर शेयर कर दीजिए। सबसे पहले काफ़ी ये महत्वपूर्ण सीरीज, सीरीज है, डेली आपको ये प्रोवाइड कराया जा रहा है, तो आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए ज़रूर। देखिए पर्वत जन सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पर्वत जन जो सम्मान है ये किस क्षेत्र में? पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखिएगा, उत्तराखंड के तृतीय मुख्यमंत्री कौन है? आपको बताना है उत्तराखंड राज्य के जो तीसरे मुख्यमंत्री थे ये कौन थे? इसका राइट आंसर है नारायण दत्त तिवारी। नारायण दत्त तिवारी उत्तराखंड के तीसरे मुख्यमंत्री थे। देखिए नारायण दत्त तिवारी को क्या कहा जाता है? विकास पुरुष के नाम से इनको जाना जाता है। विकास पुरुष के नाम से इनको जाना जाता है। और इनका जन्म वर्ष 1924 में, वर्ष 1924 में इनका जन्म कहाँ पर? नैनीताल के ब्लू यटी गांव में हुआ था। ब्लू यटी नामक गांव में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर स्थित है ये? नैनीताल में। तो नैनीताल के ब्लू यटी गांव में इनका जन्म हुआ था। नारायण दत्त तिवारी उत्तर प्रदेश के तीन बार मुख्यमंत्री और एक बार उत्तराखंड के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री बने। अगला क्वेश्चन देखिएगा, vaccine research centre, sorry vaccine research institute कहाँ है ये आपको बताना है। तो वैक्सीन रिसर्च इंस्टीट्यूट है आपके पटवा डांगर नैनीताल में। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, शतरंज के मोहरों की तरह सात राजाओं को गद्दी पर बैठाने और हटाने वाले विश्व के पहले व्यक्ति हैं। देखिए, शतरंज के मोहरों की तरह सात राजाओं को गद्दी पर बैठाने और हटाने वाले विश्व के जो पहले व्यक्ति हैं वो कौन है? हरख देव जोशी। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, हरख देव जोशी। इनको हर्षदेव जोशी भी कहा जाता है। तो आपने सुना होगा, पढ़ा होगा हर्षदेव जोशी, तो हर्षदेव जोशी या हरख देव जोशी। हर्षदेव जोशी को कुमाऊं राजनीति का अलवारिक भी कहा जाता है और इन्हें कुमाऊं का किंग मेकर भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इन्होंने लगभग सात आठ राजाओं को गद्दी पर बैठाया था और हटाने का काम भी इन्होंने किया था और ये पहले व्यक्ति थे इस काम को करने वाले, तो ये ध्यान रखेंगे। अगला देखिएगा, नागनाथ मंदिर कहाँ है? देखिए नागनाथ मंदिर जो है ये आपके कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा चंपावत के निचले, चंपावत दुर्ग के निचले भाग में। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के लिए, देखिए गोगल ऋषि का आश्रम कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गोगल ऋषि जो थे ना, इनका आश्रम गंगोल गांव गोपेश्वर में स्थित है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आछरी ताल कहाँ स्थित है? आछरी ताल जो है ये आपके कहाँ पर स्थित है? फूलों की घाटी के मध्य स्थित है आछरी ताल। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। लिंगा ताल जो है आपने पढ़ा होगा, लिंगा नामक ताल, लिंगा ताल आपने पढ़ा होगा किताबों में, तो लिंगा ताल चमोली में फूलों की घाटी के बीच में स्थित है और जिसे आछरी ताल भी कहा जाता है। लिंगा ताल को ही आछरी ताल कहा जाता है। तो रिलेट करके भी आयोग द्वारा क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो इन पॉइंट्स को आप ध्यान रखेंगे तो अपना आंसर करेक्ट करके आ सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
सनमार्ग दायनी शक्तिपीठ कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। देखिए सनमार्ग दायनी शक्तिपीठ ये कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है आपके केदारनाथ में। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। लास्ट क्वेश्चन देखिएगा आज के इस सेशन का, महिषासुर मर्दिनी देवी रूप की प्रथम मूर्ति कहाँ से मिली? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, महिषासुर मर्दिनी देवी रूप की जो प्रथम मूर्ति है ये कहाँ से ये मिली है? चंबा से। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। तो ओके गाइस, आज के सेशन में इतना ही। I hope आपको आज का ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। कल आपको उत्तराखंड पुलिस के रिगार्डिंग टेस्ट भी प्रोवाइड कराया गया था, इसके अलावा क्लास भी दी गई थी। और आप लोगों को ये क्लास नहीं मिलती है तो Study with Aim के प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं, तो वहाँ पे सब क्लास मेंशन की गई है, सबके ही लिंक आपको वहाँ पे मिल जाते हैं, तो वहाँ से आप सारे ही क्लास देख सकते हैं। अभी तक आपको Uttarakhand police special mock series के 14 क्लास प्रोवाइड करा दिए गए हैं, तो आप सभी लोग सभी क्लासेस को ज़रूर देखिएगा। एकदम यूनिक क्वेश्चन आपको इन क्लासेस में दिए गए हैं। साथ ही साथ आप सभी लोग forestguard वाली सीरीज़ को भी फॉलो ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि करंट अफेयर्स और जीके जीएस आपके वहाँ से कवर हो जाएंगे। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन वहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं, तो आप सभी लोग इन क्लासेस को फॉलो ज़रूर कीजिएगा, टेस्ट ज़रूर दीजिएगा। आज शाम को भी आपको टेस्ट एक प्रोवाइड कराया जाएगा, तो टेस्ट ज़रूर दीजिए, अपने आप को जज करने का आपको मौका मिल जाता है, तो लाभ ज़रूर उठाएं Study with Aim के द्वारा। फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए इतनी पहल की जा रही है, तो आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा Study with Aim को ज्वाइन कर लेना है, सब्सक्राइब कर लीजिए जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया है। तो चलिए अ, मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।